Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज के video में हम बात करेंगे जो भी students internship में इंटरेस्ट रखते हैं, internship लेना चाहते हैं, करना चाहते हैं, देन यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री internship जिसमें आपको स्टाइपेंड per month 15,000 रहेगा। और ये जो internship है ये आपको गवर्नमेंट यानी सरकार की तरफ से ये internship कराई जा रही है, गवर्नमेंट की internship है। तो यहाँ पर आपको किसी भी तरह का कोई ये डर नहीं है कि ये फ्रॉड है या फेक है। गवर्नमेंट की साइट है, मैं आपको बताऊंगी अभी वेबसाइट पर ले जाकर आपको क्लियर करूंगी कि ये किस वेबसाइट से आया हुआ है। लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हैं, इस जो college स्टूडेंट हैं उनके लिए ये internship है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं video को लास्ट तक देखिएगा। 15,000 per month आपको यहाँ पर internship जो स्टाइपेंड है वो यहाँ दिया जाएगा। तो चलिए हम इसका नोटिस देख लेते हैं, पहले हम इसकी गाइडलाइन देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको इसकी वेबसाइट पर भी लेकर चलूँगी, जिससे कि आप भी खुद से सर्च कीजिएगा, वेबसाइट पर जाकर के आप इस internship के बारे में पढ़ सकते हैं पहले। लेकिन हम इसकी पूरी गाइडलाइन देख लेते हैं, जिससे कि जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड होंगे वो इसकी वेबसाइट को सर्च कीजिएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर ये पूरी गाइडलाइन मैं आपको यहाँ बता दूं, guideline for internship with the Competition Commission of India, ठीक है, ये है जिसकी तरफ से ये internship आपको कराई जा रही है, दी जा रही है। एंड ऑब्जेक्टिव आप देखेंगे तो इनका जो ऑब्जेक्टिव है वो इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इस internship के लिए कौन एलिजिबल रहेगा, तो इंडियन नेशनल्स इसके लिए एलिजिबल है। अगर आप एक इंडियन सिटीजन हैं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Internship is open to students from recognised institutions and university. आप किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से पढ़ाई कर रहे हैं आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे अगर आप एक इंडियन सिटीजन हैं, इंडियन नेशनल्स हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें, क्या-क्या क्वालिफिकेशन इसमें रिक्वायर्ड है, तो बहुत से ऑप्शन इसमें आपको आपके पास हैं। पहला तो यहाँ पर इकोनॉमिक आप देख ही रहे हैं, M A M S C economic से आपने किया हुआ है और आप फोर्थ या फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं। जो इंटीग्रेटेड कोर्सेज होते हैं, अगर आप इंटीग्रेटेड कोर्स कर रहे हैं तो उसके फिफ्थ ईयर के अगर आप स्टूडेंट हैं और या आपने एमबीए किया हुआ है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। एक और पॉइंट यहाँ पर मैं क्लियर कर दूं कि ये आप college स्टूडेंट के लिए हैं, लेकिन अगर आप किसी भी तरह की कोई भी जॉब कर रहे हैं, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, तो फिर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पर लॉ अगर आप कर रहे हैं, bachelor degree in law 3 year का, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। एलएलएम वाले कैंडिडेट भी यहाँ पर एलिजिबल हैं। इसके अलावा MA, MSc, regulatory governance and professional courses, अगर आपने चार्टर्ड अकाउंटेंसी या कॉस्ट अकाउंट आपने किया हुआ है या कंपनी सेक्रेटरी, तो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। अब स्कीम ऑफ internship के लिए आप यहाँ देख सकते हैं, internship is normally for a period of, of 1 month. ये जो internship रहेगी ये सिर्फ एक महीने की internship रहेगी। एंड ये आपकी first working day of the month, हर महीने की, आप पूरी साल ये internship चलती है तो हर महीने की फर्स्ट तारीख जो रहती है, फर्स्ट डे से internship स्टार्ट हो जाती है। अब अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको एक महीने पहले, दो महीने पहले अप्लाई करना होता है, उसके बाद आप ये कर सकते, इसके लिए जो internship है उसमें, क्योंकि इसमें फिफ्टीन आई थिंक इसमें सेलेक्ट किए जाते हैं इंटर्न्स, तो उसमें अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप इसको डेट ज़रूर याद रखिएगा। आपको हर महीने की एक तारीख से internship स्टार्ट होती है तो उस हिसाब से आपको इसमें अप्लाई करना है। यहाँ आप देखेंगे पंद्रह हज़ार दिया गया है, आपको यहाँ पंद्रह हज़ार per month दिया जाएगा। ये देखिए, and how to apply, apply कैसे करना है, तो इंटरेस्टेड स्टूडेंट में apply in the prescribed format given. यहाँ पर आपको नीचे नोटिस में गाइडलाइन की जो हम नोटिस ओपन किया हुआ है, इसमें नीचे फॉर्मेट दिया गया है, उसको आपको फिल करना है। And applicant must contain recommendation of competent authority from the academic institutions from uh, where the candidate is pursuing her his studies. ठीक है, तो आप जिस इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट कि applicants are required to submit a statement of purpose. आपको यहाँ पर आपका स्टेटमेंट देना है कि आप किस पर्पज से ये internship कर रहे हैं, और ये 200 वर्ड्स में आपको यहाँ पर देना है। तो ये स्टेटमेंट आपको यहाँ पर देना रहेगा, आपको लिखना रहेगा। एंड एक तारीख को आपको internship स्टार्ट है तो उस महीने के पहले, यानी जैसे यहाँ इन्होंने एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर आप दिसंबर में लेना चाहते हैं तो एक नवंबर को आपका ये जो फॉर्म है ये वहाँ तक पहुँच जाना चाहिए। एड्रेस यहाँ पर दिया गया है, ये देखिए गाइडलाइन में ही आपको यहाँ पर पूरा एड्रेस मिल जाएगा। कोई भी फीस वगैरह यहाँ पर आपको पे नहीं करनी है, कोई चार्ज नहीं है, सिंपल internship है और पंद्रह हज़ार per month दिया जाएगा। per month क्या, एक महीने की internship है तो आपको पंद्रह हज़ार मिलेगा। ठीक है, और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने ये देखिए यहाँ पर ये फॉर्मेट दिया गया है। एंड चलिए अब मैं आपको इसकी वेबसाइट पर लेकर चलती हूँ। सो, यहाँ पर हम ये इसकी ऑफिशियल साइट पर हैं, competition commission of India, government of India, C C I G O V dot in. ठीक है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। अब अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं, internship programme आप देख रहे हैं तो यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है, आप उसको देख सकते हैं, जैसे कि इन्होंने बताया हुआ है। आ, ये जो रहेगी internship programme, ये देखिए economics, law, management and finance ETC, जैसे कि अभी हमने देखा भी है। और यहाँ पर गाइडलाइन दी गई है और अप्लाई करने के लिए ये लिंक यहाँ पर दिया गया है। Please read the instructions carefully before applying. तो यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शंस जो है वो इनको रीड कीजिएगा केयरफुली। गाइडलाइन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तब आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप इसकी वेबसाइट पर आकर के एक बार आप भी चेकआउट जरूर कीजिएगा। video अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.